हेलो फ्रेंड्स, एक और business आइडिया के साथ मैं हूं श्वेता सिंह। आज मैं आपको Flex Printing के बिजनेस से संबंधित जानकारी देने जा रही हूं। आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि अगर आप business ideas, टेक्नोलॉजी और हेल्थ रिलेटेड टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल sweta tech tips को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। किसी भी रास्ते पर आपको फ्लेक्स बैनर आसानी से दिखेंगे। नेताओं के जन्मदिन की शुभकामनाएं, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स के बैनर, प्रोडक्ट्स के विज्ञापन और बड़ी मात्रा में दुकानों के बोर्ड, ऐसे फ्लेक्स बैनर रोड पर दिखना आम बात है और इन फ्लेक्स बैनर की मांग भी काफ़ी बढ़ी है। इस कारोबार में ज़्यादा लागत लगेगी, लेकिन यह काफ़ी फ़ायदेमंद कारोबार हो सकता है। यह काम काफ़ी सर घुमाने वाला होता है। इसमें आपकी क्रिएटिविटी होना काफ़ी ज़रूरी है। कलर कॉम्बिनेशन समझ में आना चाहिए, photo editing, photo cropping, local भाषा की टाइपिंग जैसे हिंदी, गुजराती, मराठी, बंगाली, इन सब कामों में महारत हासिल होनी चाहिए। तो यह सब सीखने के लिए आपको सबसे पहले इसका कोर्स करना ज़रूरी है। अब आइए जान लेते हैं इसके लिए कितनी एजुकेशन चाहिए होती है। सिर्फ Flex Printing का कारोबार करने के लिए आपको कोई बड़ा कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है। किसी लोकल संस्था से तीन से छः महीने का कोरल ड्रॉ या फ़ोटोशॉप का कोर्स करके आप यह काम सीख सकते हैं। लेकिन यदि आपकी अभी पढ़ने की उम्र है तो आप ज़रूर प्रिंटिंग में डिप्लोमा या डिग्री करें। इसके लिए अनुभव की भी ज़रूरत होती है। शिक्षा के बाद कम से कम छः महीने से एक साल का अनुभव ज़रूर लें। शिक्षा और अनुभव में ही आप सारी कुछ सीख सकेंगे, जैसे होर्डिंग और बैनर के साइज 10 से 30 फुट दूर से कम से कम शब्दों में रास्ते में जाने वाले लोगों को विज्ञापन दिखे, आसानी से समझ आए, इसलिए बड़े शब्दों के साथ और आकर्षक छवि लगा के होर्डिंग्स बनाए जाते हैं। इसकी फाइल जेपीईजी में बनती है और रेजोल्यूशन 72 DPI होता है। फ्लेक्स दो प्रकार के होते हैं, front lit flex and backlit flex. Front lit flex क्या होता है, आइए जान लेते हैं। इस फ्लेक्स में दिन में सूरज की रोशनी से तो दिखेगा, लेकिन रात की रोशनी में भी दिखना जरूरी है, इसलिए फ्रंट लिट फ्लेक्स में बड़े हेलोजन की रोशनी से फ्लेक्स पर रोशनी डाली जाती है। इसमें होर्डिंग, रास्ते के बैनर और कम रेजोल्यूशन वाले पोस्टर बनाए जाते हैं। इसकी कीमत 10 से 20 रुपये पर स्क्वायर फुट होती है। बैकलिट फ्लेक्स, इसे ग्लो साइन बोर्ड के नाम से भी जाना जाता है। इसमें दुकान, शोरूम, होटल, इनके बैनर बनाए जाते हैं। बैकलिट में ट्यूब या सीएफएल बल्ब के जरिए फ्लेक्स पर 6 से 8 इंच की दूरी से पीछे से रोशनी डाली जाती है। इसकी कीमत 30 से 35 रुपये पर स्क्वायर फुट होती है।
फ्लेक्स बनाने के लिए पीवीसी मटेरियल ही इस्तेमाल होता है। इसकी क्वालिटी ग्राम पर स्क्वायर मीटर पर होती है, जैसे 260 ग्राम पर स्क्वायर मीटर, 280 ग्राम पर स्क्वायर मीटर, 300 ग्राम पर स्क्वायर मीटर, 320 ग्राम पर स्क्वायर मीटर, 340 ग्राम पर स्क्वायर मीटर और 440 ग्राम पर स्क्वायर मीटर। अब आइए जान लेते हैं कि पीवीसी मटेरियल इस्तेमाल करने के क्या फ़ायदे हैं। पीवीसी काफ़ी लचीला होता है, अच्छी मजबूती होती है, कलर अच्छा दिखता है, इस्तेमाल में आसान होता है, वाटरप्रूफ और जलने में भी काफ़ी मुश्किल होता है, इसलिए काफ़ी सुरक्षित होता है। ऐसी कई खूबियों की वजह से ही पीवीसी बड़ी मात्रा में इस्तेमाल होता है। फ्लेक्स का डिज़ाइन आप कोरल ड्रॉ या फोटोशॉप में तैयार कर सकते हैं। कोर्स करने से आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि कौन सा सॉफ्टवेयर आपके लिए सही है। अब आइए जान लेते हैं इसमें कितनी लागत लगती है। इसकी सबसे ज़रूरी Flex Printing मशीन छोटा कारोबार शुरू करने के लिए पाँच से आठ लाख तक मिलेगी। इसके अलावा दो कंप्यूटर्स और स्कैनर ज़रूरी हैं। प्रिंटिंग मशीन रखने के लिए कम से कम 300 स्क्वायर फुट की जगह ज़रूरी है और ऑफिस की जगह अलग से चाहिए। इस कारोबार में बेशुमार पैसा मिल सकता है, काम की कमी कभी नहीं होगी, लेकिन बैनर का डिज़ाइन बनाना दिमाग को थोड़ा थका देने वाला काम है और सबसे ज़रूरी इसमें उधार लेने वालों की संख्या भी बड़ी तादाद में होती है, जैसे कि राजनीतिक पार्टियां, नेता, कार्यकर्ता, पंडाल, सामाजिक संस्था। तो बस इसी बात में आपको थोड़ा नुकसान होने की संभावना है। तो दोस्तों, ये थे Flex Printing Business से संबंधित जानकारी। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी आपको मिलती रहे। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए business आइडिया के साथ। Thanks for watching my video. Bye.